प्यारे बच्चों, आज हम सुरू कर रहे हैं गती एवं समय के ग्राफ के बारे में और ये अंतिम लेक्चर है, इसके बाद हम एक लेक्चर ओर लेंगे, जिसमें हम क्वेश्चन करेंगे पिछली लेक्चर में आपको बताया था कि आपको स्पीडो मीटर और ओडो मीटर दिखाया जाएगा, यानि चाल मापी और दूरी मापी, जो गाड़ियों में लगा होता है, पहले वो देखे, ये देखे किसी कार का डैस्बॉर्ड है, और जो उसके ऊपर डैस्बॉर्ड में हमें दिरिशे दिखाई देता वो इस प्रकार से है यह dashboard है कार का और इसी dashboard के अंदर speedometer होता है यह तो dashboard है dashboard का है और इस dashboard में ही यह देखे चाल मापी यह जो आपको 0,20,40,60,80 यह दिखाई दिर है यह जो यहाँ पर एक सुई घूमती है जब गाड़ी चलती है तो यह चाल मापी यानि speedometer है और इसमें यह जो भाग है जो किलो मेटरों में दूरी दर्शाता है इसको odometer या पथ मापी कहते हैं यह पिछले lecture में मैंने आपको कहा था इसलिए आपको दर्शाय गया है आज हम करने वाले हैं graph दिखे graph अलग अलग परकार के होते हैं आखड़ों को विभिन परकार से परदर्शित किया जा सकता है एक जैसे stump graph यह आपके सामने है इसको bar graph भी कहते हैं इसमें किसी भी आखड़े को हम stump के रूप में परदर्शित करते हैं जैसे यहाँ पर किसी टीम के द्वारा ओवर में बने रनों की संख्या को दर्शा रखा है कि पहले ओवर में किवले एक रन दूसरे ओवर में पांच रन बने हैं और तीसरे ओवर में चार रन हैं चोथे ओवर में दस रन बने हैं इस परकार से रनों को दर्शाय जाता है औ और आप किर्केट में ये हमेशा देखते भी रहते हैं। ऐसे को हम स्तंब ग्राप गोलते हैं, क्योंकि इसमें स्तंब दर्शाय गए है। दूसरा है वृता रेक अत्वा पाई चित्र, इस गोले के बाध्यम से, इस वृत के माध्यम से दर्शाया जाता है। ये देखे, ये नाइट्रोजन की प्रतिशत मात्रा है, या आक्सिजन की है, ये अन्य गैसे दिखा रखी हैं, तो इन सभी को उसी अनुपात में विभाजित किया जाता है, जिस अनुपात में वो उपस्थित हों, और उसको हम इस तरह से विरित के रूप में, या पाई चार के रूप में दर्शाते हैं, और तीसरा जो मुख्यत है, हम पर योग करते हैं, रेखा ग्राफ, जो आज हम दूरी और समय के पीच में रेखा ग्राफ और भी बनाएंगी, ये रेखा ग्राफ है, ये जैसे यहां पर भार और आयू के बीच में दर्शा रखा है, कि किस बनाने के लिए हमारे पास एक graph होता है और ये आपने graph कोपी में देखा भी होगा इसमें छोटे छोटे वरगाकार वरग होते हैं और फिर परतेक 10-10 वरग के पीछ में एक और बड़ा वरग बनाया जाता है और इस वरग के उपर हम देखें ये भी इसी परकार से हैं तो इस वरग के उपर हम एक दो अक्स लेते हैं एक कहते हैं X अक्स और दूसरा Y अक्स जैसे हम इसको एक ऐसे एक लाइन के उपर इस परकार से एक रेखा के उपर रेखा उसको डार्क कर देते हैं और दूसरा ये य उर्द्वाधर इस तरह से बना लेते हैं इस क्षैतीज वाले को हम X-AX कहते हैं क्या कहते हैं X-AX और जो उर्द्वाधर होती है इसको हम Y-AX कहते हैं इस तरह से X-AX और Y-AX दो ये AX बनाए जाते हैं और दो राशियां जिनको निरुपित करना होता है एक हम X-AX के साथ लेते हैं और दूसरा हम Y-AX के साथ लेते हैं मानलिया कि हमने दूरी समय ग्राफ बनाना है दूरी और समय तो हम दूरी मानलिया yx पे ले लेते हैं और समय मानलिया हमने xx पे ले लिया इस प्रकार से एक रासी को हम xx पे लेंगे और एक को yx पर मालिया के एक कार एक मीनिट में एक किलोमीटर चलती है तो उसको हम किस परकार से निरूपित करेंगे हम सारनी बना लेते हैं मालिया दूरी समय एक किलोमीटर दूरी सभी किलोमीटरों में हैं बार बार ने लिखेंगे और समय मालिया के मीनिट में है एक, दो किलोमेटर, दो मिनट में, तीन किलोमेटर, तीन मिनट में, चार किलोमेटर, चार मिनट में, पांच किलोमेटर, पांच मिनट में इस प्रकार से एक नियत चाल है अगर हम इसको यहाँ पर जहाँ पर इस दोनों काटते हैं इसको सुनने-सुनने लिखते हैं और यह मान लिया हम दो-दो का एक बना लेते हैं दो खाने का एक हमारी मर्जी होती है एक, यह दो, यह तीन, चार, पांच और यहाँ पर यह मिनट है मिनट में लिया हमने इसमय मिनट मिनट इदर बढ़ते रहेंगे और इसी तरह से दूरी ऊपर की तरह बढ़ती रहेगी दूरी एक, दो, तीन, चार, पांच अब आप देखिए किस परकार से ग्राफ बनाना है एक के साथ एक किलोमेटर एक मिनट एक मिनट में एक किलोमेटर जहाँ पर एक मिनट का और एक किलोमेटर आपस में मिलते हैं वहाँ पर बिंदू लगा दीजी इसी परकार से दो मिनट और दो किलोमेटर जहाँ मिलते हैं दो मिनट ये रहा और दो किलोमेटर यह रहा है यहां इस बिंदू पर मिलते हैं यह हो गया तीन मिनट तीन किलोमेटर यहां मिलते हैं चार मिनट चार किलोमेटर यहां पर मिलते हैं देखिए इधर से चार से आने वाला इधर से इस चार से आने वाला पांच मिनट और पांच किलोमेटर कहां मि होती है हमेशा सीधी रेखा पराप्त होती है यह ग्राफ सीधा होता है तो यह दूरी समय ग्राफ है नियत चाल नियत चाल होती है ऐसी चाल जो निश्चित समय अंतराल में निश्चित दूरी तैकरे यहां समय का अंतराल भी एक एक मिनट का है दूरी भी एक एक मिनट की है त गृत चाल का इस परकार से हम भो कर सकते हैं समय के एक मिनिट दो मिनिट तीन मिनिट इस तरह से ले लिए इसके लावा हम और भी तरह का graph वो कर सकते हैं हम एक और लेते हैं समय दे रखा है आपको graph y x सबसे पहले तो बस बात यही करना होता है कि हमें y x लेना है और x x लेना है माले यह y x था और यह हम x x ले लेते हैं इधर मालिया समय लेते हैं इधर और इस तरफ दूरी लेते हैं समय यू भी दिया जा सकता है मालिया कि सुबह हम पांच बज़े चलते हैं तो सुबह पांच बज़े का समय यही फिर पांच बज़े यहाँ पर काड़ी तीन तीन यहाँ पर हमने वो कर लिया मालिया तीन के खाने को एक कर लिया तो फिर तीन खाने के बाद मालिया आदा घंटे का दर्सा देते हैं साड़े पांच बजे यहाँ पर फिर अगले तीन खाने में छे बजे फिर अगले तीन खाने के बाद मालिया साड़े छे बजे तीन का ले सकते हैं का ले सकते हैं दो का ले सकते हैं हमारी मर्जी है और यह जैसे कि हम दर्स बता दें आपको कि यह समय है और यह दूरी सुबह पांच बजे मालिया के दो किलो मीटर चलते हैं किलो मीटर में है दूरी फिर साड़े पांच बजे पांच बजे दो किलो मीटर है फिर साड़े पांच बजे आदा घंटे के बाद हम देखते हैं कि दूरी मालिया के 10 किलो मीटर चले गए तो यह 12 हो गई फिर 6 बजे फिर 10 किलो मीटर हो गई यानि 22 किलो मीटर चला जाएगा फिर 6 बजे 32 किलो मीटर दूर पहुँच गए 7 बजे 42 किलो मीटर दूर चले गए यानि कि आप देखिए हर आदा घंटे में 10-10 किलो मीटर बढ़ रहा है तो वही चीज यहाँ पर हमने दर्शानी है कि 7 बजे यहाँ पर पहुँच गए है तो यह दूरी दर्शाई देखिए हम मान लेते हैं इसको जो हर एक दूरी को हमने इसको यहाँ पर 2 किलो मीटर का एक जो है खाने को हमने ले लिया कि यह 5 किलो मीटर वाला यहाँ पर यह 2 किलो मीटर का है और फिर हर एक खाना जो है वो 2-2 किलो मीटर को दर्शा रहा है या आप यह कहिए कि 2 किलो मीटर काफी बड़ा वो हो जाएगा तो एक खाना जो है 4 किलो मीटर को दर्शाना कर देते हैं तो 2 किलो मीटर का अदा हो जाएगा फिर 2 के बाद यह एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदा, सोला तो आप चलो, 4 किलो मीटर का एक खाना कर लिजिए तो यह 8 को, यह 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, और 40, 44, इस प्रकार से दर्शाएगा अब आप देखे, 5 बजए 2 किलो मीटर यानि इसका आदा कर दीजिए तो यहाँ पर आएगा बिंदू, यह बिंदू आ जाएगा फिर, 5,5 बजए कितने हैं, 12 किलो मीटर, 12 किलो मीटर यह रहा, 5,5 का और 12 का, जहां पर मिल रहा है, उसको मिला दीजिए, यह रहा, 6,5 बजए और 22, 22, 24 के बीच का रहेगा यहाँ पर, 6 बजए, यह बिंदू रहेगा बीच में और फिर, 6,5 बजए 32 किलो मेटर, यह रहा, और फिर, 7 बजए 42 किलो मेटर इसके बीच में यहाँ पर आएगा, यह रहेगा, और इस परकार से हमें एक सीधी रेखा पराप्त होगी, यहां से, यह इस परकार से, फिर आगे सीधी रेखा पराप्त होगी, तो यह क्योंकि नियत चाल चली पांच बजे हमने चलना शुरू किया है तो इस करके इस चाल को हम नहीं देखेंगे यहीं से शुरू करेंगे प्रकार से जो सीधी रेखा पराप्त होगी उसे हम नियत चाल यानि जब भी नियत चाल रहेगी हमारी गती की जो रेखा वो सीधी पराप्त होगी अब आप यहाँ पे देखिए पहले जो है यहाँ पर मालिय साड़े चार बजे हमने चलना शुरू किया तो इसमें दोई किलो मिटर गए है तो यह देखो सीधा नहीं है मैं अगले ग्राफ में बता देता हूँ बाकी इसके बाद हर आते घंटे में दस किलो मिटर चला है तो चाल क्या होगी सीधी होगी यदि चाल नियत ना हो तो मालिय यहाँ पर देखिए चाल नियत नहीं होगी तो ग्राफ सीधा नहीं आएगा समय हम हर दस मिनट का ले लेते हैं और दूरी देखिए आगे पीछे कर देते हैं जीरो से दस मिनट पहले दस मिनट में मालिय वो पांच किलो मिटर चलता है अगले दस मिनट के अंदर वो दो किलो मिटर जाता है अगले दस मिनट के अंदर वो तीन किलो मिटर जाता है अगल लेकिन दूरी कम ज़्यादा हो रही है तो इसकी जो रेखा ग्राफ आएगा वो सीधी रेखा नहीं आएगी वो टेडी मेडी आएगी देखिए समय दस मिनट माझन लिए कि हम एक दो खाने को दस मिनट ले लेते हैं या चार खाने को दस मिनट ले ले लिए ताकि बड़ा ग्राफ दिख जाए एक दो तीन चार खाने को दस मिनट ले लिया एक दो तीन चार अगले को फिर दस मिनट फिर अगले चार यानि दस मिनट कहने का मतलब यह कि यह दस मिनट फिर ये 20 मिनिट, ये 30 मिनिट, क्योंकि समय 10 मिनिट, 20 मिनिट, 30 मिनिट, 40 मिनिट, इस तरह से हैं, और फिर अगले 10 के बाद, 40 मिनिट, इसका देखे, ग्राफ के साथ है, 2 किलो मिनिट, ये माले 1 किलो मिनिट का एक है, एक, दो, यानि 2 किलो मिनिट का हो जाएगा, ये 1 किलो मिनिट का, ये 3, ये 4, ये 5, 6, अब इसका जोड़ देखे, 7 और 13 और 14 है, हम 14 तक लेकि जाएंगे, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, यानि ये 5 किलो मिनिट, दूरी जो है, पहले 10 मिनिट और 5 किलो मिनिट चलता है, फिर वो टोटल, अगले 10 मिनिट में 2 किलो मिनिट चलता है, यानि कुल दूरी कितनी हो जाएगी, 7, फिर अगले कुल दूरी, 10 और अगले में कुल दूरी, 14, तो आप देखे, पहले 10 मिनिट में 5 किलो मिनिट, 10 और 5 का ये रहा, फिर अगले 10 मिनिट, यानि 20 मिनिट पे कित किलो मेटर पे तो फिर बीस साथ किलो मेटर पे यानि ये रहा साथ किलो मेटर का फिर तीस मिनट के बाद वो दस किलो मेटर पे चलता है ये दस किलो मेटर का और चालिस मिनट के बाद वो चोदा किलो मेटर पे मिलता है हमें तो देखी, पहले यूँ जा रही है, फिर यूँ हो गया, फिर यूँ हो गया, फिर यूँ हो गया, ग्राफ लाइन जो सीधी नहीं है अगले दूरी देखे, इसमें तो पांच कांतरा आ रहा है, यहां दो कांतरा आ रहा है, तीन कांतरा आ रहा है, तीन कांतरा रहा है, चार कांतरा है, यानि पहले दस मिनिट में वो पांच किलो मिटर दूरी तया करता है, अगले बीस मिनिट में कुल दूरी साथ ही होती है, या अगले 10 मिंट में किवाल 4 किलो मिटर चला तो इस प्रकार से दूरी यह कम जादा हे और यह पंच, दो, तीन, चार तो ग्राफ लाइं सीधी नहीं आएगी टेडी मेडी आएगी इस प्रकार से अनेक प्रकार के ग्राफ होते हैं यदि नियत चाल रहेगी तो ग्राफ स्किल जो रेखा है वो सीधी आएगी और ये नियत चाल नहीं होगी तो ग्राफ की रेखा जो है वो सीधी नहीं होगी इसके बाद हम आगे चलते हैं ये देखे उधान का पहला और दूसरा प्रशन है आज हम ये भी करेंगी निमलिखित गतियों का वर्गीकर्ण सरल रेखा के अनुदिस वर्टुल या तो सरल रेखा आपने बताना है इनमें गतियां किस प्रकार की है सरल रेखा के अनुदिस है वर्टुल है अत्वा दोलन तो दोड़ते समय आपके हाथ होई गतिया क्या होती है दोलन होती है क्योंकि हाथ दोड़ते समय आगे पीछे आग सरल रेखा में होती है तो सरल रेखा के अनुदिश है मैरी गो राउंड गोल गूमता है तो गती कौन सी होगी गोल वाली क्या होती है वर्तुल तो वर्तुल गती होगी सीशा जूले गती यानि आगे पीछे जो हम जूलते हैं वो कैसी गती होती है आगे पीछे वाली दोलन गती विद्यूत घंटी के थोड़े गती वो भी आगे पीछे ऐसे ऐसे लगता है तो ये भी गती क्या होती है दोलन गती होती है सीधे पुल पर रेल गाड़ी की गती सीधी जाते हैं तो सरल रेखे गती होती है यह भ्यास का पहला प्रशन था निमल खित में से कौन सा कथन सही नहीं है समय का मूल मातरक सेकंड होता है यह सही है मूल मातरक सेकंड ही होता है परतेक वस्तू की नियत चाल से गती करती परतेक वस्तू नियत चाल से गती नहीं करती अधिकतर वस्तू या गाड़ियां तो नियत चाल से गती करती ही नहीं है इसलिए ये गलत है दो शेरों के बीच की दूरियां किलो मीटर में मापी जाती है बिलकुल सही है क्योंकि दूर होते हैं तो बड़ी इकाई लेते हैं किलो मीटर किसी दिये गए लोलक का आवर्तकाल नियत नहीं होता दिये गए लोलक का दोलनकाल हमेशा नियत होता है रेल गाड़ी के चाल मीटर परती घंटे में व्यक्त की जाती नहीं किलो मीटर परती घंटे में व्यक्त की जाती किसमें की जाती है किलो मीटर परती घंटा ना के मीटर परती घंटा तो इसमें जो है ये खै गै पेक तो खै और एक घै और चै ये गलत है और हमारा जो है कै औ और गय जो है वो सही है तो आज के लिए बचो इतना है काफी घर पर रहें स्वस्त्रे और अपना काम हर रोज करते रहें धन्यवाद